हेलो गाइस, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बहुत ही अच्छे लड्डू की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि मिनटों में बनकर तैयार हो जाते हैं। इन लड्डुओं को बनाने के लिए ना तो दूध की आवश्यकता होगी, ना मावे की, ना चाशनी की और ना ही गैस की। तो चलिए गाइस, मिनटों में तैयार हो जाने वाले सेहतमंद लड्डुओं को बनाना हम स्टार्ट करते हैं। इन लड्डुओं को बनाने के लिए सामग्री 300 ग्राम छुआरे, इनको हमने धोकर सुखाकर ले लिया है। 200 ग्राम बादाम, 200 ग्राम किशमिश, हमने इन्हें भी धोकर सुखा लिया है। इसमें डालने के लिए थोड़ा काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा इलायची पाउडर लिया है। हमने छुआरों को काट कर इनकी गुठलियों को निकाल दिया है। हमने एक मिक्सर जार ले लिया है। अब हम इसमें बादाम को डालकर दरदरा पीस लेंगे। ये देखिए, हमने बादाम को दरदरा पीस लिया है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम मिक्सर जार में छुआरों को डालकर थोड़ा दरदरा प्रेस कर लेंगे। तो देखिए गाइस, हमारे छुआरे थोड़े दरदरे क्रैश हो गए हैं। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच घी डाल देते हैं और अब इसमें हम इलायची और काली मिर्च का पाउडर भी डाल देते हैं। और जो हमने क्रैश करके बादाम रखे थे, अब हम उन्हें भी डाल देते हैं और किशमिश। इन सब चीज़ों को हम मिक्सर जार में चला लेते हैं। तो देखिए गाइस, हमारा मिश्रण लड्डू बनने के लिए रेडी है। हम इस मिश्रण को अब एक बर्तन में निकाल लेते हैं और हाथों से अच्छे से मिक्स कर देते हैं। हमारा मिश्रण तैयार हो गया है। अब हम इसके लड्डू बना लेते हैं। लड्डू आप अपनी पसंद अनुसार छोटे या बड़े बना सकते हैं। तो देखिए गाइस, हमारे शुगर फ्री और सेहतमंद लड्डू बनकर रेडी हैं। अगर ये लड्डू नियमित रूप से खाए जाएं तो सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हैं। ये हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं और मानसिक विकास भी करते हैं। आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो हमारी रेसिपी को LIKE करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो गाइस, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। जय हिंद, जय भारत।